अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू का मस्ट VVI Subjective क्वेश्चन को कराने जा रही हूँ। जिस तरह मैं आप लोगों को VVI objective question hashtag one से लेकर हैशटैग सेवन तक के वीडियो में कराई थी, पूरे सात वीडियो में, बिल्कुल उसी तरह मैं आप लोगों को इस वीडियो में VVI Subjective क्वेश्चन को कराने जा रही हूँ। अब इसका मतलब आप लोग ये मत समझिएगा कि जिस तरह मैं आप लोगों को VVI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सात वीडियो में कंप्लीट कराई थी, बिल्कुल उसी तरह आप लोगों को ये मस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन सात वीडियो में कंप्लीट कराऊंगी। जी नहीं, इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को दो तीन वीडियो में ही पूरा मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन को करा दूंगी, पूरे उर्दू का बुक का। ठीक है, मैं तो सोच रही थी आप लोगों को मतलब ये Subjective क्वेश्चन कराऊँ ही नहीं, क्योंकि मैं आप लोगों को पूरा दरख्शा का बुक का ऑल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, रोशनी के बुक का भी लगभग चैप्टर को पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, तो अगर आप लोग चैप्टर को पढ़ लिए तो Subjective क्वेश्चन की तो ज़रूरत ही नहीं बनती है। लेकिन क्या बताएं, आप लोग का इतना ज़्यादा कमेंट और रिक्वेस्ट आता है और कभी मन भी नहीं करता है ना मतलब वीडियो शूट करने का, बोलती हूँ छोड़ दो रहने दो, तो मतलब आप लोग का इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट आता है कि मैं अपने आप को ही दोषी फील करने लगती हूँ कि आप लोग इतना रिक्वेस्ट कर रहे हैं और मैं आप लोगों के लिए ना बनाऊँ। और मैं ऐसे कैसे ही कोई भी क्वेश्चन को नहीं डाल देती हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन में। ठीक है, मैं जानती हूँ कि आप लोग इस चैनल पर विश्वास के साथ जुड़े हुए हैं और इस विश्वास को बनाए रखना मतलब हम हमारी टीम का काम है। ठीक है, तो मैं ऐसे कैसे कोई भी क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन में नहीं डालती हूँ। पहले मतलब हर आप लोग के उर्दू के बुक के ऑल चैप्टर के क्वेश्चन को इकट्ठा कर कर सभी तरह के मतलब क्वेश्चन को देखना, फिर देखना कौन कौन से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछते हैं, कौन कौन से पूछने की संभावना है। ठीक है, उसके सभी तरह के क्वेश्चन को इकट्ठा करके माथा पेची करके दिन रात मेहनत करके मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन को कराती हूँ। ठीक है, और अगर मुझे ऐसे ही कोई भी क्वेश्चन करा देना रहता है तो मैं कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को डाल देती, लेकिन मैं देखती हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन जो है आप लोगों के एग्जाम में पूछने के चांसेस है। जो क्वेश्चन मुझे लगता है कि हाँ ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जा सकता है, वही क्वेश्चन मैं आप लोगों को डालती हूँ और इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन दिन रात मेहनत करके बनाती हूँ। ठीक है, और अगर कभी मन नहीं करता तो आप लोग इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हैं कि मैं मतलब वीडियो नहीं शूट करती हूँ तो मुझे खुद गिल्टी फील होता है। तो इन द सेम वे मुझे लगता है कि जिस तरह मुझे गिल्टी फील होता है उसी तरह आप लोगों को भी गिल्टी फील होता होगा जब आप मेरे वीडियो को देखकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते होंगे। ठीक है, और इतना सारा मेहनत करने के बाद मैं आप लोगों से एक छोटी सी ही तो रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोगों को क्या करना है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियोस के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको धीरे से सब्सक्राइब कर लेना है। ठीक है, और मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे आप अंत तक देखिए मेरे वीडियो को, और अच्छा लगे तभी आप मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा, और ज़्यादा अच्छा लगे तो क्या आप मेरे वीडियो को इसी तरह अपने पास रखे रहेंगे, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। इतना मेहनत करने के बाद एक तो छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, और इतना लाइक शेयर वगैरह करने में तो पैसा तो आप लोगों का लगता नहीं है, सिर्फ उंगली दबाना है, बस बात ख़त्म।
तो चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब मैं आप लोगों को देखिए सारे क्वेश्चन को मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। अब मैं हर एक एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बताते जाऊंगी और आप लोगों को हर एक एक क्वेश्चन के आंसर को ध्यान से सुनना है, समझना है और याद कर लेना है। जितना भी Subjective क्वेश्चन है वो मस्ट VVI Subjective क्वेश्चन है, तो इन सारे क्वेश्चन पर आप लोगों को कमांड कर लेना है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टोटल थर्टी तीस क्वेश्चन कराऊंगी, फिर नेक्स्ट वीडियो आएगा, अब उसमें पता नहीं कितना कराऊंगी, वो तो बात की बात है, लेकिन इस वीडियो में आप लोगों को टोटल तीस क्वेश्चन कराऊंगी और आप लोगों को तीसों क्वेश्चन का आंसर याद हो जाना चाहिए समझ कर, ठीक है, रट्टा मारकर नहीं, मैं आप लोगों को हर एक एक क्वेश्चन को समझाऊंगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि शबनम कमाली की पैदाइश कब और कहाँ हुई। ये जो क्वेश्चन है फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन है। शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी 22 जुलाई 1938 ईस्वी को सीतामढ़ी ज़िला के पोखरेरा जगह पर, ठीक है। अगर इतना लंबा आप लोगों को नहीं याद हो पाता है तो सिर्फ इतना भी बोल सकते हैं कि शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को और कहाँ पर, तो सीतामढ़ी ज़िला में हुई थी। बस बात ख़त्म। कब, तो उन्नीस सौ अड़तीस और कहाँ, तो सीतामढ़ी ज़िला, बस बात ख़त्म। आगे देखिए दूसरा सवाल है, हमद किसे कहते हैं, पांच जुमलों में लिखिए। देखिए अरबी लुग़त में ना हमद का मानी होता है तारीफ़ करना। तारीफ़ करने को अरबी लुग़त में क्या कहते हैं, हमद कहते हैं। लेकिन उर्दू शायरी के हिसाब से देखा जाए, उर्दू शायरी की इस्तिलाह में जो है ना, हमद उस नज़्म को कहते हैं, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, उसको हमद कहते हैं। और उर्दू शायरी की शुरुआत से ही, उर्दू शायरी में शुरुआत से, इब्तिदा से ही जो है ना, ये हमद लिखने की रिवायत चली आ रही है। लगभग जितने भी शायर हैं तकरीबन शायर ने हमद को लिखा है, ठीक है। और ये जो शायर होते हैं ये हमद इसीलिए लिखते हैं ताकि वो अल्लाह ताला की खुशनुदगी हासिल कर सके, ठीक है। हमद में सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ ही तौसीफ़ बयान की जाती है ना, तो शायर जो होते हैं वो हमद लिखते हैं अल्लाह ताला की खुशनुदगी हासिल करने के लिए। और लगभग जितने भी शायर हैं उन्होंने हमद लिखा है, ठीक है। और आप अक्सर देखेंगे जितने भी उर्दू की किताब होते हैं, अक्सर उर्दू की किताब में जो है ना हमद को सबसे पहले रखा जाता है, ताकि मतलब जब स्टूडेंट पढ़ना शुरू करे किताब को तो सबसे पहले वो हमद को पढ़े, पहले अल्लाह ताला की तारीफ़ को पढ़े, ठीक है। तो ये है, तो इसको आप लोग जितना भी मैं बताई उसको लंबा चौड़ा कर कर लिख लीजिएगा। अब देखिए शबनम कमाली के तीन शेरी मजमुआ के नाम बताइए। तो शबनम कमाली के तीन शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम है। पहला का नाम है ज़ियाए अक़ीदत, दूसरा का नाम है फ़िरदौस अक़ीदत और तीसरा का नाम है सोबाए अक़ीदत। तो ये तीन शायरी के शेरी मजमुए आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए हमद और नात में बुनियादी फ़र्क क्या है।
तो हम्द और नात में बुनियादी फ़र्क यही है कि हम्द उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, और नात उस कविता, उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। दोनों नज़्म ही है, दोनों कविता ही है, दोनों नज़्म के ज़ुमरे में ही आते हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि हम्द में अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाती है, तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, और नात में सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। फ़र्क सिर्फ इतना है, बाकी दोनों कविता ही है, दोनों नज़्म ही है। ठीक है, आगे देखिए, सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को पटना में। बस इतना ही हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए, सुहैल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो सुहैल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम था मुजीबुर रहमान। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सुहैल अज़ीम आबादी के अफसानों के पहले मजमुआ, पहला मजमुआ क्या था और वो किस साल शाये हुआ? तो सुहैल अज़ीम आबादी का अफसाना का पहला मजमुआ यानी कि कहानी का किताब का नाम है, पहला कहानी का किताब का नाम है चार चेहरे, जो कि आज़ादी के बाद प्रकाशित हुआ था, शाये हुआ था। ठीक है, आगे देखिए, रुकैया भाभी को रुकैया भाभी के शौहर को बार बार क्यों जेल जाना पड़ता था? तो रुकैया भाभी के शौहर को बार बार इसलिए जेल जाना पड़ता था क्योंकि रुकैया भाभी के शौहर एक सियासी आदमी थे और उस वक्त आज़ादी ज़ोर व शोर से चल रही थी, मतलब हमारे हिंदुस्तान जो है वो आज़ाद होने वाला था और उस वक्त ये रुकैया भाभी के शौहर जो रहते हैं सियासी आदमी थे और इसीलिए उन पर कई मुकदमा और कई केस ठोके गए थे। ठीक है, और एक केस में, एक मुकदमे में अब वो जाते जेल और जैसे ही बाहर निकलते जेल से तो दूसरा मुकदमा उन पर लग जाता और फिर दूसरे मुकदमे में वो जेल चले जाते और इस तरह रुकैया भाभी के शौहर को बार बार जेल जाना पड़ता था। बात ख़त्म। आगे बढ़िए, रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्च खुद बर्दाश्त करती थी और क्यों? तो वो जो लड़की थी उस लड़की का नाम था शमी। शमी नाम की लड़की की तालीम व तरबियत, पढ़ाई लिखाई का खर्च जो है रुकैया भाभी खुद उठाती थी, खुद बर्दाश्त करती थी। और वो इसलिए क्योंकि वो जो शमी नाम की लड़की थी वो बहुत ज़्यादा गरीब थी और गुर्बत के बावजूद भी वो पढ़ना लिखना चाहती थी और इसीलिए रुकैया भाभी शमी नाम की शमी नाम की लड़की की पढ़ाई लिखाई का खर्च वो खुद बर्दाश्त करती थी। आगे बढ़िए, रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा? तो रुकैया भाभी की सोने की चूड़ियाँ, जो कि उनकी रुकैया भाभी की बेटी का वो सोने का चूड़ी रहता है और उन्हें मतलब फ़रोख्त करवाना पड़ा, बेचना पड़ा, वो इसलिए क्योंकि वो जो शमी नाम की लड़की रहती है वो एक दिन आती है रुकैया भाभी के घर और रोते रोते अश्कों से लबरेज़ होकर बोलती है, मतलब मतलब रोती ही रहती है, कुछ बोलती नहीं है रुकैया भाभी से। तो रुकैया भाभी खुद पूछती है कि बताओ क्यों रो रही हो तुम? और वो जो शमी नाम की लड़की रहती है वो बोलती है कि मेरे भाई को एमए का फॉर्म भरना है और कल लास्ट डेट है और पैसे का कोई भी इंतज़ाम नहीं है, ठीक है, और खूब रोती है। तो रुकैया भाभी तो भाई ठहरी दर्द दर्दमंद दिल की मालिक, अब वो क्या करती है, अपनी बेटी की जो सोने की चूड़ी रहती है उसको उठाती है और शमी को दे देती है और बोलती है कि जाओ इसको बेचकर इसको फ़रोख्त करवा लो और उसके बाद से क्या करना, इससे जो पैसे मिले अपने भाई के एमए का फॉर्म भर देना, ठीक है। तो ये इसी वजह से रुकैया भाभी को अपने सोने की चूड़ियों को फ़रोख्त करवाना पड़ा। बात ख़त्म। चलिए आगे बढ़िए। रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम क्या है? रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम है अख्तर। बस बात ख़त्म। आगे बढ़िए। मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश 10 जुलाई 1910 को पटना में हुई थी। आगे बढ़िए। महमूद के किरदार पर पांच जुमले लिखिए। ये जो महमूद है ये डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की लिखी हुई अफसाना फ़रार नाम के अफसाना का ये कैरेक्टर है, किरदार है। और ये जो महमूद है ये मतलब इस कहानी में, फ़रार नाम की कहानी में महमूद का किरदार यही है कि महमूद जब छोटा बच्चा रहता है तो उसका बचपन अच्छा से नहीं गुजरता है। इस कहानी में जब महमूद छोटा रहता है तो मतलब वो अपने माँ को हमेशा देखता है कि उसके अपने शौहर को जो है यानी कि महमूद के अब्बू को वो हमेशा डांटती रहती हैं, ठीक है, फटकारती रहती हैं, गरजती रहती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखकर महमूद के दिल में ये चीज़, महमूद के जहन में ये बात बैठ गई रहती है कि ये जो औरतें होती हैं बहुत ज़्यादा ख़तरनाक और गुस्सैल टाइप की होती हैं, ठीक है। और इस तरह जो है महमूद मतलब औरतों, महमूद को औरतों से डर लगने लगता है, ठीक है। और इस तरह मतलब देखते देखते महमूद का जो है ना बचपन इसी तरह गुजरता है। और होता क्या है कि एक दिन बचपन में ही महमूद के वालिद और वालिद वालिदा यानी कि माँ बाप दोनों इंतकाल कर जाते हैं और उसके बाद महमूद अपने मामू के घर चला जाता है और मामू के घर जाने के बाद उसकी ज़िंदगी की असली परेशानियाँ शुरू होती है। वहाँ पर आप लोग जानते ही हैं घर वाले, और वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठोकरों का सामना करना पड़ता है महमूद को अपने मामू के घर, ठीक है। लेकिन फिर भी उन सारी चीज़ों का सामना करते हुए ठोकर लगते लगते और सीखते सीखते वो एक दिन डिप्टी कलेक्टर बन जाता है, ठीक है। तो ये सारी आप लोग जितना भी मैं बताई उसको लंबा चौड़ा कर कर लिख देंगे। वैसे मैं इस चैप्टर को पढ़ाई हूँ तो वहाँ पर और भी बेहतर तरीके से आप लोग को समझ में आएगा अगर आप चैप्टर पढ़े हैं तो, ठीक है। मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? तो मोहम्मद मोहसिन, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है वो नफ्सियात नफ्सियात पर उनकी महारत हासिल थी। साइकोलॉजी मतलब जो है ना डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन को ज़्यादा पसंद था और मतलब वो ज़्यादा साइकोलॉजी ही पढ़ा करते थे और साइकोलॉजी में ही वो एमए किए थे, ठीक है। आगे बढ़िए। कमर जहाँ की हालात ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। कमर जहाँ की हालात और ज़िंदगी के बारे में बताना है, पांच सेंटेंस में आप लोग इसको बता दीजिएगा कि कमर जहाँ की पैदाइश जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन या फिर बावन ईस्वी में हुई थी और एक मुर्दमखेज़ नाम के गांव में हुई थी। और उसके बाद से कमर जहाँ के वालिद का नाम था सैयद अताउल हक और इब्तदाई तालीम उन्होंने घर पर हासिल की और इब्तदाई तालीम शुरुआती शिक्षा हासिल करने के बाद वो पटना आ गई और वहाँ पर सारी अपनी तालीम और तरबियत मतलब ली, जितना भी कॉलेज में पढ़ाई करना था वो सारी चीज़ें पटना में आकर उन्होंने की। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग अपने हिसाब से सजा कर लफ्ज़ों को लिख लीजिएगा। वैसे मैं तो चैप्टर को पढ़ाई चुकी हूँ, कमर जहाँ के बारे में आप लोगों को बताई हूँ, तो चैप्टर को अगर आप लोग पढ़ें तो और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो कमर जहाँ की हालात और ज़िंदगी के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब मैं चैप्टर पढ़ाई थी, तो वहाँ पर जाकर इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए, निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ? तो निगार अज़ीम का मजमुआ जो गहन है, किताब गहन, वो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को प्रकाशित किया गया था। ठीक है, सही और सही के फ़र्क को जुमलों में इस्तेमाल करके वाज़ह कीजिए। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को सही और सही, देखिए दोनों में कोई फ़र्क दिख रहा है, मैं बोल रही हूँ तो सही और सही थोड़ा सा का फ़र्क प्रोनाउंसिएशन में दिख रहा होगा, लेकिन प्रोनाउंसिएशन में कोई फ़र्क है नहीं, बस इसका मानी में फ़र्क है। ये वाले सही का मानी होता है गनीमत के, और ये वाला सही का मानी होता है दुरुस्त, परफेक्ट। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग को क्वेश्चन क्या पूछा है, इन दोनों में फ़र्क जो है, फ़र्क को वाज़ह करना है जुमलों में इस्तेमाल करके, यानी कि सेंटेंस में यूज़ कर कर आप लोग को बता देना है कि इन दोनों में फ़र्क क्या है। तो देखिए, सही का सेंटेंस में यूज़ कैसे करते हैं हम लोग कि अगर आ, कलम नहीं कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही। ठीक है, तो देखिए ये वाले सही का यूज़ यहाँ पर होता है कि अगर कलम मयस्सर नहीं है, अगर कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही, किताब नहीं है तो कॉपी ही सही। ठीक है, तो ये वाले सही का यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो इसको सही लिख कर और डैश देकर एक सेंटेंस लिख दीजिएगा कोई भी अपने मन से। अब इतना सारा सेंटेंस है दुनिया में, आप कोई भी बोल सकते हैं कि कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही, किताब नहीं है तो मतलब कॉपी ही सही। ठीक है, तो ये सारी कोई भी सेंटेंस आप एक लिख सकते हैं। और ये वाले सही का मतलब होता है दुरुस्त, परफेक्ट, यानी कि झूठ बोलना सही नहीं है, यानी कि गलत है, ये झूठ बोलना जो है वो सही नहीं है, परफेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर ये सही का मतलब क्या हो गया, दुरुस्त, परफेक्ट। तो यही दोनों में अंतर है, आप लोग जुमलों में, सेंटेंस में लिख कर आप लोग फ़र्क वाज़ेह करना है। ठीक है, आगे देखिए, सिर्फ अफसाना पर पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि अफसाना किसे कहते हैं। तो आमतौर से किस्सा और कहानी को सही और फ़नी एतबार से अफसाना कहते हैं। किस्सा और कहानी को ही हम लोग अफसाना कहते हैं। ठीक है, और अफसाना को हम एक ही नशस्त में पढ़ लेते हैं, एक ही बैठक में पढ़ लेते हैं। ठीक है, जबकि नाविल के लिए बहुत सारी नशस्तें दरकार होती हैं। ठीक है, और अफसाना जो होता है वो मुख्तसर भी होता है और तवील भी होता है, दोनों तरह का, यानी कि छोटा और लंबा दोनों तरह का अफसाना होता है। तो इस लंबा चौड़ा आप लोग कर कर अफसाना पर पांच जुमले लिख दीजिएगा, पांच सेंटेंस में लिखना है, बात ख़त्म। आगे देखिए, सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर उकताहट क्यों महसूस करने लगी? तो सिराज की वालिदा जो है, यानी कि उनकी माँ है, सिराज के घर उकताहट इसलिए महसूस करने लगी क्योंकि सिराज की वालिदा यानी कि सिराज की माँ को कोई घरेलू जिम्मेदारी नहीं थी। सिराज के घर उनको कोई भी काम करने नहीं दिया जाता था सिराज की माँ को। ठीक है, बस उनको खाना और आराम करना था। सिराज उनका जो बेटा है वो बोल वो भी कहता कि माँ अब आप लोग आपका जो है काम का ज़माना ख़त्म हो गया, अब हम लोगों की बारी है, आपकी बहू की बारी है, अब उस वो आपकी मतलब देखभाल करेगी, आप सिर्फ अब बैठे रहिए, आप सिर्फ आराम कीजिए, ठीक है। और इसीलिए जो है ना सिराज की माँ सिराज के घर उकताहट महसूस करने लगी, क्योंकि देखिए कोई भी इंसान को कोई काम करने नहीं दिया जाएगा तो वो खुद मतलब उग जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कि कुछ बोलना भी नहीं है, सिर्फ खाना है और आराम करना है, खाना है और आराम करना है, तो इस तरह से इंसान खुद उकता जाता है। तो इसीलिए जो है सिराज की माँ सिराज के घर उकताहट महसूस करने लगी थी। बात ख़त्म, आगे बढ़िए। ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो एक संगीन मसला है, एक चैलेंज बन चुका है पूरी दुनिया के लिए कि किसी तरह ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, ठीक है। आगे बढ़िए, ग्लोबल वार्मिंग क्या है? तो ग्लोबल वार्मिंग जो है मैं आप लोगों को बताती हूँ किसे कहते हैं। देखिए हमारा जो पृथ्वी है इसका ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर पिछले सौ सालों से लगातार बढ़ते जा रहा है। तो ये जो ज़मीन का टेम्परेचर दर्जा हरारत है, ये जो लगातार औसत इजाफा हो रहा है यानी कि लगातार बढ़ंती हो रही है ज़मीन के टेम्परेचर में, इसी बढ़ंती को, टेम्परेचर की बढ़ंती को, दर्जा हरारत की बढ़ंती को हम लोग बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। इसी को आप लोग को लिख देना है, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस में कौन कौन सी गैस है? तो ग्रीन हाउस गैस में नाइट्रिक ऑक्साइड है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वगैरह बहुत सारी गैसें हैं जो कि मतलब ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज़िम्मेदार होती हैं, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाती हैं इस तरह की गैस, ठीक है। आगे देखिए, ज़मीन के दर्जा हरारत में सी ओ टू और मीथेन गैस यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस का कितना इजाफा हुआ है? तो सी ओ टू में इकतीस परसेंट और मीथेन गैस में एक सौ उनचास परसेंट की इजाफा हुआ है, की बढ़ंती हुई है, ठीक है। और इन दोनों ये जो है मेन मेन मीथेन गैस को तो ग्रीन हाउस बोला जाता है क्योंकि मीथेन गैस ही जो होता है ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने में, ये सबसे जिम्मेदार, सबसे ज़्यादा जिम्मेदार मीथेन गैस होता है, ठीक है, जो कि मतलब गेहूं के खेतों से सबसे ज़्यादा निकलता है, गाँव गाय के जो गोबर होते हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा मीथेन गैस निकलता है, ठीक है। तो मीथेन गैस जो होता है ना ये सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होता है ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने के लिए, ठीक है। आगे देखिए, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा को अब्दुल कलाम आज़ाद ने कौन सा जादुई मंत्र बताया था? तो जो बाल विज्ञान कांग्रेस शहर दीमापुर में स्थापित किया गया था, जिसका मेन लक्ष्य यही था कि किसी ना किसी तरह ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, उस बाल विज्ञान कांग्रेस शहर दीमापुर में दुनिया के मशहूर साइंटिस्टों में से एक अबुल कलाम आज़ाद भी मौजूद थे और उन्होंने ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा यानी कि स्टूडेंट को ये जादुई मंत्र बताया था कि 10 से 17 साल के 20 लाख बच्चे, कितने बच्चे? 20 लाख बच्चे स्टूडेंट जो है वो पाँच पाँच पेड़ लगाए, पाँच पाँच दरख्त लगाए। एक स्टूडेंट जो है वो पांच दरख्त लगाए, इस तरह दूसरा स्टूडेंट पांच दरख्त, पांच पेड़ लगाए। तो इस तरह 20 लाख बच्चे अगर पाँच पाँच पेड़ लगा देते हैं, ठीक है, तो इस तरह से ग्लोबल वार्मिंग पर काबू पाया जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़िए, ज़मीन सभी जानदारों के लिए मुनासिब है या गैर मुनासिब? तो ज़मीन जो है सभी जानदारों के लिए, सभी जीवों के लिए मुनासिब है। हम लोगों का जो पृथ्वी का ये जो ज़मीन है, ठीक है, यह सभी सभी के लिए मुनासिब है, सभी के लिए सूटेबल है, ठीक है। और अगर बात की जाए किसी और प्लानट की, किसी और ग्रह की, तो वहाँ पर जो है ना जीवों के लिए वहाँ का जो टेम्परेचर है, वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो मुनासिब नहीं है, सूटेबल नहीं है, ठीक है। सिर्फ पृथ्वी ही ऐसा प्लानट है जहाँ पर जीवन संभव है, सभी जीव और जानदारों के लिए यहाँ पर क्या है, यहाँ की क्लाइमेट, यहाँ का ज़मीन का दर्जा हरारत सभी के लिए मुनासिब है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। देखिए ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या हैं, ठीक है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग अगर बढ़ जाती है तो उससे मतलब क्या क्या ख़तरनाक बात है और कौन-कौन सी घटना होगी इस दुनिया में। तो अगर ग्लोबल वार्मिंग, ज़मीन का टेम्परेचर लगातार इस तरह बढ़ता गया तो आने वाले समय में टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जितने भी मतलब बर्फ़ है वो धीरे धीरे पिघलना शुरू कर देंगे और जब वो पिघल कर पानी बनेंगे तो समुद्र का जो सतह है वो उठेगा, ठीक है। समुद्र में जितने भी पानी उसका सतह उठेगा और इस तरह जितने भी मतलब अ, समुद्र के किनारे जितने भी शहर हैं उनके डूबने की चांसेस है, जैसे कि बांग्लादेश है, उसके अलावा मालदीव है, तो जो भी समुद्र के किनारे जितने भी देश हैं उनके डूबने की चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। और भी बहुत सारी घटनाएँ होंगी ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने से, जैसे कि जर्म्स और बैक्टीरिया ज़्यादा उत्पन्न होंगी, लोगों की तरह तरह की बीमारी होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो होती है ना वो ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने की वजह से ही होती है। तो ये आप लोगों को एक एक कर कर सजा कर लिख देना है जो कुछ भी मैं बोली, ठीक है। आगे देखिए, सर सैयद की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को सर सैयद अहमद खां की ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस लिखना है। और सर सैयद अहमद खां को आप कभी मत भूलिएगा, ये वही इंसान है जिन्होंने उर्दू अदब को बढ़ाने के लिए तहरीक चलाई थी जिसका नाम था तरक्की पसंद तहरीक, और उसी तहरीक की वजह से आज उर्दू अदब आगे बढ़ा, ठीक है। सर सैयद अहमद खां का एक बड़ा योगदान था उर्दू को, लोगों को उर्दू पढ़ाने और लिखाने का। इन्हीं की वजह से जितने भी लोग हैं वो उर्दू पढ़े और सीख पाए, जितने भी लोग हैं वो उर्दू को बोलना सीखे, पढ़ना सीखे, समझना सीखे, सिर्फ सर सैयद अहमद खां की वजह से। उनकी तहरीक थी तरक्की पसंद तहरीक, और उसका एक ही लक्ष्य था किसी भी तरह लोगों को उर्दू सिखाना और पढ़ाना, ठीक है। तो इनका बहुत ही अहम योगदान है और इसीलिए सर सैयद अहमद खां को हिंदुस्तान में तारीख़ी हैसियत हासिल है, ठीक है। और इन महान इंसान की सर सैयद अहमद खां की पैदाइश हुई है 1817 ईस्वी को एक तालीम याफ्ता घराने में, एक ऐसा फैमिली में जो कि एजुकेशन से रिलेट करते हैं, ठीक है, जिन एक शिक्षित परिवार में इनकी पैदाइश हुई है सर सैयद अहमद खां की। और इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था मीर मुतक्की और इनके माँ का नाम था अजीज़ुन निसा बेगम, ठीक है। और इनके मतलब जो वालिद हैं वो बचपन में ही इंतकाल कर गए, लेकिन सर सैयद अहमद खां जो है ये मतलब लोगों को पढ़ाने, उर्दू पढ़ाने लिखाने का बहुत ही अहम योगदान मतलब दिए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को लंबा चौड़ा सर सैयद अहमद खां के बारे में लिख देना है लफ्ज़ों को सजा कर।
आगे बढ़िए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुए? तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है इनकी पैदाइश हुई है उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को बिहार के ज़िला औरंगाबाद में, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर बात। आगे बढ़िए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी की दो किताबों के नाम लिखिए। तो पहला है जादू एतदाल और दूसरा है तश्कील व जदीद। दो किताब का ही तो नाम बताना है और दो को मैं आप लोगों को बता दी। पहला क्या है जादू एतदाल और दूसरा है तश्कील व जदीद। बस बात ख़त्म। तो ये हो गया आप लोगों का टोटल आज के इस वीडियो में थर्टी क्वेश्चन, तीस मोस्ट VVI Subjective क्वेश्चन, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। अब इन तीसों क्वेश्चन पर आप लोगों को कमांड कर लेना है, इसका जवाब आप लोगों को हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाना चाहिए। अब अगले वीडियो का इंतजार कीजिएगा, मैं अगले वीडियो में बहुत जल्द जो है ना मोस्ट VVI Subjective क्वेश्चन का मैं अगला वीडियो अपलोड करूँगी और बहुत ही जल्द मैं आप लोगों को इंशाल्लाह दो तीन वीडियो में इस मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं समझाई समझ में आया तो लाइक शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।